Hello friends, welcome to Ssc coaching center. दोस्तों आज की वीडियो में लेकर के आया हूं मैं number analogy reasoning का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर जो बार बार परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है नौ अनुपात आठ तो सोलह अनुपात क्या होगा। यानी कि यहां पे आपको देखना है पहले नौ का रिलेशन आठ से किस तरीके से है, बिल्कुल वैसा ही रिलेशन आप यहां पे बना करके ये संख्या फाइंड कर पाओगे। तो पहले यहां पे रिलेशन देख लीजिए। अब रिलेशन को जब देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे से पता है कि ये जो हमारा नौ होता है ये तीन का स्क्वायर होता है, ये बात आप अच्छे से जानते हो। और ये आपका जो सोलह होता है ये चार का स्क्वायर होता है, ये भी बात आपको अच्छे से पता है। अब तीन का स्क्वायर तो ये है, लेकिन आठ तो स्क्वायर नहीं होता किसी संख्या का, तो यहां पे भी स्क्वायर वाली संख्या तो नहीं आएगी। अब यहां पे आपका स्क्वायर नहीं होता है, कोई बात नहीं, लेकिन आपको यह जरूर पता है कि ये जो मेरा आठ है ये दो का क्यूब होता है, इतना आपको जरूर मालूम होगा, होगा कि नहीं होगा। तो इसमें दो तरीके होते हैं प्रश्न को हल करने के, दोनों ही तरीके मैं आपको बताऊंगा। पहला तरीका तो यह है कि आपका ये तीन का स्क्वायर है, ये दो की पावर तीन, तो यहां पे जो बेस था उसको देखो पावर बना दिया और जो पावर थी उसको बेस बना दिया, है कि नहीं। अब बिल्कुल यहां पे देखो क्या है, चार की पावर दो। अगर मैं यहां पे भी ऐसा ही करूंगा, जब बेस को पावर बना दूंगा, बेस को पावर, और जो पावर है ना उसको बेस बना दूंगा, यानी कि दो की पावर चार हो जाएगा, और दो की पावर चार का मान कितना होता है सोलह, तो सोलह ऑप्शन में तो है नहीं, इसका मतलब यह तरीका नहीं लगेगा। तरीका दूसरा है, पहली संख्या देखो तीन है, दूसरी संख्या दो, यानी कि तीन से एक कम, ऐसे ही मैं चार से एक कम कर दूंगा तो तीन हो जाएगी, ठीक है। पहली संख्या में स्क्वायर, दूसरी में क्यू, यहां पहली में स्क्वायर तो दूसरी में क्यू हो जाएगा। अब तीन की पावर तीन यानी कि तीन का क्यूब कितना हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। पहला ऑप्शन सही जवाब है। तो सही से समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं रहनी चाहिए। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है तीस है, सोलह है, चौबीस है, क्वेश्चन मार्क। अब यहां पे आप देखिएगा, ये जो आपके पास तीस है, अगर आप इस तीस में दो से डिवाइड करते हो तो आपको मिलेगा पंद्रह, लेकिन आपको कितना चाहिए, सोलह चाहिए। तो पंद्रह में आप एक जोड़ दोगे तो आपको देखो सोलह मिल जाएगा। अब ऐसे ही आपके पास ये चौबीस है, जिस तरीके से आपने यहां पहली संख्या में दो से डिवाइड किया, यहां भी पहली संख्या में दो से डिवाइड कर दो तो ये बारह बार में डिवाइड हो जाएगा। अब जो डिवाइड गया है ना उसमें एक जोड़ा है हमने यहां, तो यहां भी एक जोड़ेंगे, बारह में एक जोड़ देंगे तो तेरह हो जाएगा। देखो पहले ऑप्शन में दिया गया है और ये आपका सही जवाब हो जाएगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस प्रश्न के आगे आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा सकते हो, ठीक है, क्योंकि 48 का रिलेशन देखो बहुत बड़ी संख्या से 1232 बहुत बड़ी संख्या होती है इसके रिलेटिव में, लेकिन कोई ना कोई लॉजिक तो होगा जब संख्या बन रही है तो। क्या लॉजिक है वही मैं आपको बता रहा हूं। आपको देखो करना क्या है, आप ये पहले वाली संख्या ले लो चार, चार ले लिया ना आपने पहली वाली संख्या। अब इस चार से एक कम संख्या लो और उससे मल्टीप्लाई कर दो, चार से एक कम संख्या यानी कि तीन, तीन से मल्टीप्लाई कर दूंगा कितना हो जाएगा बारह।
अब क्या करना है, इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई करना है, यानी कि चार और आठ दोनों का, चार अट्ठे बत्तीस। देखो बारह हो गया, बत्तीस हो गया, बारह हो गया, बत्तीस हो गया, दोनों मिल गया। मिल गया कि नहीं मिल गया? दोनों दोनों मिल गया। कैसे मिला? पहली वाली संख्या को लिखना है और पहली वाली संख्या से एक कम करके उसका मल्टीप्लाई कर देना है, फिर इन दोनों का आपस में कर देना। वैसा ही लॉजिक देखो यहां बनाऊंगा मैं, पहली संख्या लिखूंगा, पहली से एक कम संख्या से मल्टीप्लाई कर दूंगा, यानी कि छह पच्चीस तीस हो जाएगा। फिर इन दोनों का मल्टीप्लाई, यानी कि छह मल्टीप्लाई चार, तो छह चौके चौबीस। अब देखो तीस और चौबीस किस ऑप्शन में, तीस और चौबीस, तीस चौबीस, देखो बी ऑप्शन में आपको मिल जाएगा। ये सवाल का सही जवाब हो गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अब यहां पे देखिए आप 224 यानी कि बड़ी संख्या का रिलेशन छोटी से है, बड़ी का रिलेशन छोटी से है। अब 224 से आपको 24 बनाना कैसे बनेगा? आप क्या करो, ये जो दो है इसको लिखो, ये दो है इसको लिखो, ये आपके पास चार है इसको लिखो। क्या करना है, आपस में मल्टीप्लाई, दो दुने का चार, चार दुने का आठ हो जाएगा, दो दुने का चार, चार चौके सोलह हो जाएगा। हाँ, फिर फिर से लिखो इन संख्याओं को, इन संख्याओं को फिर से लिखना है। एक बार तो इन संख्याओं को हमने मल्टीप्लाई कर लिया, एक बार इनको जोड़ लेंगे, दो और दो चार और चार आठ हो जाएगा। अब सोलह और आठ को जोड़ो, देखो चौबीस मिला। क्या किया है प्रश्न में हम अच्छे से मालूम है, एक बार तो इन तीनों संख्याओं को मल्टीप्लाई करना है, एक बार तीनों को जोड़ लेना है, फिर दोनों को जोड़ लेना है। वैसा ही लॉजिक यहां पे लगेगा, तीन लिखिए, दो लिखिए, दो लिखिए, एक बार तो मल्टीप्लाई कर दीजिए, तीन दूने का छह, छह दूने का बारह। एक बार जोड़ लेना है, एक बार इन्हीं संख्याओं को जोड़ लेना है, तीनों दो पांच, पांच और दो सात। अब देखो बारह और सात कितना हो जाएगा, उन्नीस, यानी कि पहला ऑप्शन है सही जवाब। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, देखो सैंतीस इक्कीस उनतीस क्वेश्चन मार्क। सैंतीस का रिलेशन इक्कीस से किस तरीके से है, उसी तरीके से उनतीस का रिलेशन आपको बनाना है। अब देखिए क्या हो सकता है, अगर मैं इन दोनों संख्याओं को लिखूं, जैसे मैंने ये तीन लिख लिया और ये सात भी मैंने लिख लिया। अब पिछले क्वेश्चन के जैसे अगर मैं इन दोनों संख्याओं का आपस में मल्टीप्लाई कर देता हूं तो सात तरीक का देखो इक्कीस मिलेगा। सेम लॉजिक अगर मैं यहां पे लगाता हूं, दो है और ये नौ, आपस में मल्टीप्लाई कर दूं, नौ दूने का अठारह हो जाएगा। ऑप्शन में देखिए सी ऑप्शन में अठारह दिया गया है, तो ये क्या है, आपका सही जवाब हो गया और आपको आसानी से सीखना आ गया कि कैसे करना है ये क्वेश्चन हमें। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ऐसा प्रश्न कभी भी आपको मिले तो आप उस पर ही देखेंगे, बड़ी संख्या बड़ी संख्या है, रिलेशन बड़ी संख्या का बड़ी संख्या से। तो सबसे बढ़िया तरीका है इसको करने का कि या तो आप पहली संख्या का रिलेशन पहली से बनाइए या फिर इनको अलग अलग जोड़ लीजिए। जैसे मैं अब इनको अलग अलग जोड़ूंगा, एक और एक दो, दो और पांच सात, सात और दो नौ, नौ और नौ अठारह, इनका योग हो गया अठारह।
अब इसको जोड़ूं, सात और दो नौ, नौ और एक दस, दस और तीन तेरह, तेरह में पांच जोड़ूंगा ये भी अठारह, तो इसका योग भी अठारह आया, इसका भी अठारह, दोनों का अठारह अठारह आ गया। तो जो इसका आएगा ना वही दूसरे का भी योग आना चाहिए। तो चलिए तीन और चार सात, सात और नौ हो जाएगा चौदह पंद्रह सोलह, सोलह और दो अठारह, अठारह में जोड़ेंगे पांच तेईस, तेईस में एक जोड़ेंगे चौबीस, कितना हो गया भैया चौबीस। अब यहां पे जो संख्या आएगी वही संख्या आएगी जिसका योग चौबीस होगा। ऑप्शन में देख लीजिए किसका योग चौबीस है, छह और दो आठ, आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, ये नहीं है, इसका योग चौबीस नहीं है। चलो दो और एक तीन, तीन और तीन छह, छह पांच ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह में जोड़ेंगे नौ चौबीस, यानी कि बी ऑप्शन हो जाएगा प्रश्न का सही जवाब, क्योंकि इसका योग चौबीस आ रहा है। समझ में आ गया ना। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है चौबीस छत्तीस बावन क्वेश्चन मार्क। देखो अगर मैं ये सोचूं कि इस चौबीस से ये छत्तीस कैसे बनेगा, ठीक है, कैसे बनेगा भाई चौबीस से छत्तीस, तो एक तो तरीका यह है कि चौबीस में बारह जोड़ दो छत्तीस बन जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही उन बावन में भी मैं बारह जोड़ूंगा तो बावन में बारह जोड़ने पे कितना मिलेगा भाई, चौसठ मिलेगा, जो कि ऑप्शन में नहीं है। तो ये तरीका तो गलत हो गया भाई। दूसरा तरीका यह है कि अगर मैं इन दोनों संख्याओं को लिखूं दो और चार को, और इनको मैं जोड़ लेता हूं, तो दो और चार कितना हो गया छह, और छह का स्क्वायर अगर मैं करूंगा तो छत्तीस मिलेगा, मिलेगा कि नहीं? बिल्कुल वैसा ही मैं यहां पे करूंगा, पांच और दो है मेरे पास, दोनों को जोड़ लूंगा, पांच और दो सात, इसका भी मैं स्क्वायर कर दूंगा तो उनचास मिलेगा, और उनचास मेरे पास दिया गया है सी ऑप्शन में, तो सी ऑप्शन क्या है, सही जवाब है। समझ में आया सभी को? चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यहां देखिए एक सौ सत्तर है तेरह, दो सौ सत्तावन क्वेश्चन मार्क। अब मैं बार बार आपसे किस चीज के लिए कहता हूं, आपको मालूम है स्क्वायर। अगर आपको स्क्वायर याद रहती है ना तो इस तरीके के प्रश्नों को करना आसान हो जाता है। क्यों? क्योंकि आपको यह मालूम होना चाहिए कि ये जो तेरह है ना मेरा, तेरह का स्क्वायर अगर मैं करूंगा तो तेरह का स्क्वायर होता है वन सिक्सटी नाइन, और ये क्या है वन सिक्स, वन सेवेंटी, यानी कि तेरह का स्क्वायर प्लस वन है ये, इस संख्या का स्क्वायर प्लस वन। तो ये जो संख्या है ना, यहां पे जो संख्या होगी उसका स्क्वायर प्लस वन है, तो प्लस वन जो है उसे मैं हटा देता हूं तो क्या बचेगा, दो सौ छप्पन बचेगा। दो सौ छप्पन प्लस वन, तभी तो दो सौ सत्तावन होगा। तो दो सौ छप्पन आपका किस संख्या का वर्ग होता है, सोलह का वर्ग होता है। सोलह का वर्ग दो सौ छप्पन प्लस वन दो सौ सत्तावन, इसका मतलब सोलह सही जवाब है। आपको अगर स्क्वायर याद नहीं होते तो शायद आप इस प्रश्न को नहीं बना पाते, इसलिए मैं बार बार कहता हूं कि स्क्वायर याद कर लीजिए। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है अट्ठावन तेरह उनतालीस अड़सठ चौदह क्वेश्चन मार्क, यानी कि ये जो number analogy का क्वेश्चन है थोड़ा बड़ा है। कैसे रिलेशन आएगा देखो, अगर आप ये पांच और ये आठ आपस में जोड़ दो, आठ पांच तेरह, यानी कि आपको देखो अगली संख्या मिलेगी, इन दोनों को जोड़ोगे तो अगली संख्या मिल जाएगी।
अब ये आपके पास क्या है, तेरह, तेरह से उनतालीस बनाना है। अगर तेरह का मल्टीप्लाई तीन से कर दो तो उनतालीस बन जाएगा। सेम लॉजिक आगे लगाना है। पहले हमने इन दोनों को जोड़ा था, यहां पे भी हम इन दोनों को जोड़ेंगे। छह और आठ कितना हो जाएगा, चौदह। देखो चौदह मिल गया। अब ये जो दूसरी संख्या है ना चौदह, इसका मल्टीप्लाई क्या करना है, जैसे हमने यहां तीन से किया था ना, यहां तीन से किया था, यहां कितने से कर देंगे, तीन से चौदह त्रिका चौदह बयालीस, बयालीस ऑप्शन में नहीं है। अब तीन से किया था, बयालीस ऑप्शन में नहीं है, अब चार से कर लूंगा तो चौदह चौके छप्पन हो जाएगा। छप्पन ऑप्शन में है क्या, है पहले ही ऑप्शन में भाई, छप्पन पहले ही ऑप्शन में। अब लॉजिक क्या है, यहां पे मेरा इकाई अंक तीन था तो मैंने तीन से मल्टीप्लाई किया, यहां चार है तो मैं चार से कर दूंगा। बात सभी को समझ में आ गई है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब देखते हैं आगे। अगला प्रश्न बिल्कुल पहले के जैसा क्वेश्चन लग रहा होगा, बिल्कुल वैसा ही है, लेकिन थोड़ा सा लॉजिक अलग है भाई। आपको देखो करना क्या है, अगर आप यहां पे ध्यान से देखोगे तो पांच और आठ है, पांच और आठ, और आठ और पांच को अगर आप जोड़ोगे तो दस मिलेगा क्या, नहीं मिलेगा भाई। आठ और पांच को जोड़ोगे तेरह मिलेगा, लेकिन तेरह आगे नहीं है, बिल्कुल पहले के जैसे तेरह आगे है क्या, नहीं है। तो इसमें जरूर कोई दूसरा लॉजिक है, जरूर इसमें कोई दूसरा लॉजिक है। अब क्या लॉजिक है देखिए, ये जो पांच है ना, ये पांच यानी कि पहली संख्या का रिलेशन दूसरी से बनाइए आप, और दूसरी का यहां पहली से, इस तरीके से बनाइए। इस तरीके से पहले आपको ये रिलेशन बना लेना है, जब बनाओगे तभी आगे के रिलेशन को फाइंड कर पाओगे। समझ में आ रही है ना मेरी बात? तो देखो करोगे क्या आप, ध्यान रखना, आठ और आठ और दो ऐसे बना रहे हो ना, आठ और दो को जोड़ो, आठ प्लस दो दस हो जाएगा, ठीक है। और पहली और तीसरी का मल्टीप्लाई कर दो, पांच गुने तीन, पांच त्रिक का पंद्रह हो जाएगा। अब इनको आप जोड़ोगे दस और पंद्रह, ये हो गया पच्चीस, लेकिन हमको चाहिए बावन, तो इस पच्चीस को रिवर्स लिख दोगे पलट के तो ये बावन हो जाएगा। अब सेम लॉजिक आपको आगे करना है। मैंने इन दोनों संख्या से ये बना ली, अब इन दोनों से ये बनेगी, सेम लॉजिक से बनेगी इस तरीके से, ठीक है। आठ को दो को जोड़ा था, ऐसे मैं आठ को और पांच को जोड़ लूंगा, तो आठ और पांच को अगर मैं जोड़ता हूं, आठ प्लस पांच ये हो जाएगा तेरह। और ये बाहर वाली जो संख्या है इनका हमने मल्टीप्लाई किया था ना, तो इनका मल्टीप्लाई करूंगा, छह और छह का मल्टीप्लाई हो जाएगा छह छिंग छत्तीस। अब जोड़ लो, तीन और छह नौ, चार हो जाएगा ये, तो कितना हुआ उनचास। अब जो आया था ना जोड़ने पे उसका हमने देखो रिवर्स लिखा था उल्टा, तो यहां पे इसका भी रिवर्स लिख लूंगा, यानी कि चौरानवे हो जाएगा। पहला ऑप्शन सही जवाब है, सभी को समझ में आया ना। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आठ अट्ठाईस पंद्रह क्वेश्चन मार्क। ये क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है। देखो ये क्या है मेरे पास आठ है। आठ आप कैसे लिख सकते हो भाई, तीन का स्क्वायर माइनस वन लिख सकते हो, क्योंकि तीन का स्क्वायर नौ होता है, माइनस वन कर दोगे तो आठ मिलेगा। इसको क्या लिख सकते हो, इसको लिख सकते हो आप तीन का क्यूब प्लस वन, क्योंकि तीन का क्यूब सत्ताईस होता है, प्लस वन कर देंगे तो अट्ठाईस हो जाएगा। बात क्लियर है ना? बिल्कुल सेम लॉजिक यहां पे लगाइए। अगर मैं चार का स्क्वायर करता हूं और माइनस वन करता हूं तो मुझे पंद्रह मिलेगा, क्योंकि चार का स्क्वायर सोलह माइनस वन पंद्रह।
यहां क्या आएगा, देखो यहां भी तीन था, यहां भी तीन है, अब यहां चार है तो यहां भी चार होगा। स्क्वायर वाले में माइनस किया था हमने तो यहां भी स्क्वायर वाले में माइनस कर दिया, और क्यूब वाले में प्लस है तो यहां पे क्यूब वाले में प्लस वन करेंगे। तो चार का क्यूब चौसठ और प्लस कर देंगे वन तो ये हो जाएगा आपका पैंसठ। देखो पैंसठ किस ऑप्शन में, ये रहा सी ऑप्शन में, बिल्कुल सही जवाब है। समझ में आ गया ना। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है 341 का रिलेशन 44 से है तो दो सौ चौवन का रिलेशन किस संख्या से है? तो 341 से 44 कैसे बनेगा, देखिएगा, ध्यान दीजिए। मेरे पास जो संख्या है ना, एक तीन, एक चार और एक एक है। अगर मैं क्या करूं, यहां पे मुझे करना क्या है, सभी को मुझे पावर में रख देना है। पहले की पावर तीन करूं, दूसरे की पावर दो करूं, तीसरे की पावर एक करूं, इस तरीके से। तो तीन की पावर तीन का मान सत्ताईस, चार की पावर दो का मान सोलह, एक की पावर एक का मान एक। अगर मैं इनको अब क्या करूंगा, जोड़ दूंगा, जोड़ दूंगा तो कितना हो जाएगा, देखो सात और छह तेरह और एक चौदह, चौदह का चार, कैरी का वन, दो और एक तीन, कैरी का वन चार, चौवालीस हो गया। जो चौवालीस मुझे चाहिए था वही मिल गया। सेम लॉजिक यहां पे लगाना है, दो है, पांच है और चार है, three two one power, three two one, तो दो की पावर तीन का मान आठ, पांच की पावर दो का मान पच्चीस, चार की पावर एक का मान चार। जोड़ो भाई, पच्चीस में आठ जोड़ूंगा तैतीस, तैतीस में चार जोड़ूंगा हो जाएगा सैंतीस। किस ऑप्शन में भाई, बी ऑप्शन में सैंतीस है। तो आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर करिए और शेयर कर दीजिए उन सभी बच्चों तक जो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, वहां तक वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।